Hello guys, welcome back to my channel. आइए आज मैं आपको एक ऐसा नाश्ता और सब्ज़ी दोनों चीज़ बताती हूँ एक ही तरीके से, जो आप देखेंगे तो देखते ही रह जाएँगे, आपने कभी बनाई भी नहीं होगी। तो आइए देखिए, ये है तीन तरह का नाश्ता। अब मैं आपको बताऊँगी इसकी रेसिपी। ये देखिए, यहाँ पे लिया हमने एक बर्तन, इसमें जीरा और राई डाल देंगे इस तरह से। अब इसमें मैंने डाले प्याज, शिमला मिर्च जो मैंने बारीक पहले से ही काट ली थी, और कुछ टमाटर। इनको हम करेंगे फ्राई। ये देखिए, इस तरह से इनको रोस्ट कर लेंगे। इन्हें ज़्यादा वो नहीं करना है, ज़्यादा भूनना नहीं है। साथ ही मैंने डाल दिए टमाटर और शिमला मिर्च भी। हल्का सा प्याज जब गुलाबी होने लगे तभी आपको ये सब्जियाँ डाल देनी हैं। इन्हें डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे मसाला। ये देखिए, आइए ये भुन चुका है। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे। नमक डाल के, नमक अपने स्वाद अनुसार डालना है आपको। नमक डालने के बाद गाइस आप इसमें डालेंगे, ये देखिए मैंने थोड़ा सा यहाँ मैगी मसाला ऐड कर दिया है, थोड़ा सा डाला है बिल्कुल, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप तीखा खाते हैं तो आप चिली फ्लेक्स या फिर जो मिर्ची आप डेली में यूज़ करते हैं वो भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी डाल दी है मैंने इसमें कलर के लिए। और अब इसे हम करेंगे अच्छी तरह भुनाई। मैगी मसाला मैंने थोड़ा डाला था इसलिए मैं थोड़ा और डाल रही हूँ। एक पाउच लगभग घेर दिया, आधा मैंने इसमें पहले डाल दिया था। ये देखिए, यानी कुल मिला के डेढ़। और शिमला मिर्च की मात्रा यहाँ एक शिमला मिर्च, एक टमाटर और एक बड़ा प्याज है। इसको हम अच्छी तरह भून लेंगे। ये देखिए, अब हम इसे भूनते भूनते शिमला मिर्च और टमाटर पक जाने चाहिए। टमाटर तो जल्दी ही पक जाएँगे, ये भी पक जानी चाहिए। आपको इस टेस्ट टेस्टी नाश्ते का इतना मज़ा आएगा ना, आप एक बार बनाएँगे घर वाले बार बार मांगेंगे। ये देखिए, कुछ इस स्थिति पर हमें इसे उतार लेना है। ढककर कुकिंग करेंगे जल्दी हो जाएगी। ये देखिए, अब यहाँ लेते हैं, हमने एक बाउल लिया, इसमें डाले हमने मुरमुरे। जी हाँ, ये वही मुरमुरे हैं जो प्रसाद में मंदिरों में चढ़ाए जाते हैं। और हमारे घर में अगर आ जाएं, दिवाली पे आ जाएं, खिलें आती हैं, उन खिलों का भी सेम यही प्रोसीजर है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इसमें मैंने पानी डाल दिया है। लगभग एक लीटर पानी में इन मुरमुरों में गया है। ये दस रुपये वाला पैकेट था। ये देखिए, अब मैंने इसको दूसरे बर्तन में साथ के साथ ट्रांसफ़र कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से ट्रांसफ़र करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ सूजी। जी हाँ, एक कप छोटी सूजी की है। छोटा एक कप जो होता है वो वाला बारीक सूजी लेनी है आपको। इसमें मैंने बारीक सूजी डाली है। अब मैं इसमें डालूँगी दही। ये देखिए, अगर आपके पास घर का दही हो तो ठीक है, वरना मैंने ये एक कप लिया है, वीटा का दही है। ये देखिए, थोड़ा सा ये दही ले लिया है मैंने।
अभी इसे देख, जब हम इसका मिश्रण बनाएँगे उसके बाद अपने हिसाब से हम डाल लेंगे। दही इसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगता, थोड़ा ही डालना है। अब इसको हम एक ग्राइंडर में इस मिक्सर को पीस लेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये मैंने पीस लिया दरदरा। अब जो हमने सब्जियाँ कुक करी थी वो इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, जो सब्जियाँ मैंने डाली थी वो इसमें डालेंगे। देखिए, यहाँ मैंने ना तो कोई चावल का आटा डाला है, ना कोई बेसन, ना कोई गेहूँ का, सिर्फ मुरमुरे और सूजी का पेस्ट है। सूजी भी आपकी मर्ज़ी है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर रहने दें आपकी इच्छा है। इसमें थोड़ा सा हमने डाल दिया है खाने का सोडा। अब ये मैंने एक पॉलीथीन गड़वी में लगा ली है। अब इसको मैं इसके अंदर ट्रांसफ़र करूँगी। ये देखिए, इस पॉलीथीन, ये सिंपल पॉलीथीन है दोस्तों, अगर आप कौन नहीं हो आपके पास तो आप सिंपल पॉलीथीन में डालकर, या फिर जो घी की थैली है, या फिर आपके पास कोई भी पॉलीथीन हो जिसमें बच्चे चीज़ खाते हैं, लेज आते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसको डालने के बाकी ढक देंगे। ये देखिए, ये मैंने इसका एक कॉर्न बना लिया। यहाँ बर्तन में मैं डाल दूँगी तेल, जिसमें हम फ्राई करेंगे अपनी रेसिपी को। ये देखिए, यहाँ एक हमने करछी ली है, ये लकड़ी वाली है, इस पर हमने ब्रश से थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। अब हम इस पे बनाएंगे। देखिए, इस तरह से आप जिस आकार में चाहें उसी, ये मैंने गोल आकार में बनाई है। ये देखिए, आप जिस आकार में चाहें थोड़ा सा उस कोन को काट लीजिए और इस तरह से तेल में छोड़ दीजिए, ये आसानी से उतर जाता है। ये देखिए, इस तरह से ऐसे इसको बनाइए और उतारिए। और अगर आप डायरेक्ट बना सकते हैं तो बनाइए, लेकिन मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ, इससे आपकी रेसिपी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। ये देखिए, इसको हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करके इन्हें उतारेंगे। अब हम कुछ ऐसे ही डाल देंगे जैसे हमारे कुरकुरे आते हैं ना, बिंगो टेढ़े मेढ़े, उस तरह से। और कुछ हमने पकौड़े की शेप में उसी तरह उतार लिए जैसे हम बड़ियाँ उतारते हैं, तभी इसे मुरमुरा बड़ी भी बोलते हैं। ये देखिए, और चटनी के साथ सर्व करके आप खा सकते हैं। ये तो हो गया नाश्ता। अब करते हैं सब्जी की तैयारी। ये डाल दिया हमने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल, और तेल में मैं डाल दूँगी थोड़ा सा जीरा। ये देखिए, तेल गर्म होने रख रहा है। अभी ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा जैसे ही, तभी मैंने इसमें जीरा डाल दिया। जीरे के बाद अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे प्याज। एक बड़ा प्याज लिया है दोस्तों, और दो हरी मिर्च कटी हुई बारीक, थोड़ा सा अदरक और लहसुन मैंने नहीं डाला है क्योंकि गर्मी बहुत है। वैसे आप चाहें तो डाल सकते हैं, आप खाते हैं तो। और अब मैं इसमें डाल दूँगी, इसे भूनने के बाद इसे अच्छी तरह भुनाई करनी है। भुनाई के बाद इसमें डलेगा हमारे टमाटर। हाँ जी, जो बारीक हमने कद्दूकस कर लिए थे, आप चाहें तो इसे उस तरह उबाल कर भी मसाला ग्राइंड कर सकते हैं। इसमें डाला हमने एक टीस्पून नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ी सी हल्दी थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। सिर्फ हाँ ये टी स्पून का ही आपने इस्तेमाल करना है, क्योंकि मसाला हमने पहले भी डाला था, इसमें रेड चिली हमने डाल दी क्योंकि उसमें नहीं डाली थी। ये देखिए थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे यहाँ पे। जी हाँ, ये सौंफ और धनिया का मिक्स पाउडर है, वो डाल देंगे। और अब हम इसको, ये देखिए प्याज हमारा भुनने लगा है, प्याज को हमें जलाना नहीं है। अब हमने ये टमाटर वाली प्यूरी और मसाला इसमें डाल दिया। अब हम इसकी करेंगे अच्छे से भुनाई। ये देखिए ऐसे अच्छे से भून लेंगे। अगर आपके पास फ्रेश मलाई है तो आप इसमें मलाई ऐड कर सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं, मलाई से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये देखिए, जी हाँ दोस्तों, इसमें हम पानी डाल रहे हैं। ये देखिए इसकी ग्रेवी हम इतनी गाढ़ी दिखाएंगे आपको बना के, आप देखते रह जाएंगे। ये देखिए पक चुका हमारा मसाला, मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब मैंने इसमें जो दो चम्मच बेसन भुना हुआ डाला है, जो मैंने बिना किसी चिकनाई के भूनकर स्टोर करके पहले से ही रखा हुआ है, वो मैंने इसमें डाल दिया। देखिए कितनी गाढ़ी आपकी ग्रेवी तैयार तैयार हो चुकी है। ये देखिए इस तरह से अब हम इसको पकाएंगे। इसमें हमने डाल दिए मुरमुरे वाले पकौड़े, जो हमने मुरमुरों के पकौड़े बनाए थे ना, वो डाल दिए हमने इसमें। ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, ये इतने सॉफ्ट बनेंगे, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, आपको पता भी नहीं लगेगा आपने पहली बार ऐसी सब्ज़ी शायद खाई होगी। और नहीं खाई है तो आप झट से बनाने के लिए तैयार हो जाएंगे। और इसमें आपको कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, सिर्फ पंद्रह मिनट में ये सब्ज़ी आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। और धनिया लगाकर इसे सर्व कीजिए। ये देखिए अगर आप इसमें मलाई डाल देते तो मलाई का टेक्सचर कुछ अलग आ जाता, मलाई इस वक्त नहीं थी इसलिए मैंने नहीं डाली। आप इसमें मलाई ज़रूर डालना, हो सके तो एक कटोरी मलाई इतनी सब्ज़ी में लग जाती है, तो आप मसाले के साथ भून लेना। ये देखिए कितनी अच्छी, कितनी गाढ़ी ग्रेवी बनी है। तो बताइए दोस्तों कैसी लगी आज की रेसिपी आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है।
अगली वीडियो में फिर मिलेंगे दोस्तों, बाय। और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना।